नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक और सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी यूपी ट्रिपल एस सी की भर्ती लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं। लेखपाल भर्ती में पूछे जाने वाले 25 प्रश्न ग्राम समाज एवं ग्राम विकास के आने हैं, उसी की ये पुस्तक है जिसमें 1100 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न दिए हुए हैं और उनकी पूरी की पूरी विस्तृत व्याख्या दी गई है। और इसी पुस्तक में दो सॉल्ट पेपर भी हैं। लेखपाल भर्ती जो 2015 में हुई थी 13 सितंबर को, उसका सॉल्ट पेपर भी आपको इस पुस्तक में देखने को मिलेगा। इस पुस्तक की एक खासियत यह है कि इसमें बहुविकल्पी प्रश्न तो दिए ही हुए दिए ही हैं, साथ में जो भी डिस्क्रिप्टिव जो भी study material है लेखपाल भर्ती का वो पूरा का पूरा इसमें दिया हुआ है, चाहे वो राजस्व अनुभाग से संबंधित study material हो, चाहे वो भूमि पैमाइश से संबंधित हो, चाहे वो प्रमुख योजनाएं हो, ये आप लोग देख सकते हैं। राज्य आपदा प्रबंधन विभाग, जितने भी विभाग होते हैं, जितनी भी चीज़ें होती हैं, सब कुछ इस पुस्तक में दिया हुआ है। और सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको ये पुस्तकें मिल जाएंगी। और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। एक बात और बता दूं कि लेखपाल भर्ती की अलग-अलग पुस्तकें भी आती हैं चक्षु प्रकाशन की, चाहे वो प्रैक्टिस सेट हो, चाहे वो संपूर्ण गाइड हो, चाहे वो ग्राम समाज एवं विकास। चलिए शुरू करते हैं आज की सूचना को। और सबसे पहली जो सूचना है वो योगी सरकार में ठगे गए छात्र आज चलाएंगे ट्विटर अभियान। बहुत ज़्यादा उम्मीद करके विद्यार्थियों ने भाजपा सरकार को वोट दिया था और भाजपा की सरकार बनाई थी, लेकिन योगी सरकार में 5 साल विद्यार्थी पूरी तरीके से ठगे गए। चाहे वो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के छात्रों 5 साल तक पूरी तरीके से बंद रहा, किसी भी भर्ती की ज्वाइनिंग नहीं हो पाई, 6 साल पुरानी भर्तियों की परीक्षा तक नहीं हो पाई। ऐसी बहुत सारी परीक्षाएं हैं, चाहे वो कंबाइंड टेक्निकल की परीक्षा 2016 वाली हो या अन्य भर्तियां हो। इसी के साथ में प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए भी विद्यार्थी लगातार संघर्ष करते रहे, लेकिन सरकार ने एक भी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं निकाली, जबकि सरकार का दावा है कि इस बीच में विद्यार्थियों की संख्या भी बढ़ी है और विद्यालय भी बढ़े हैं। इसी तरीके से उत्तर प्रदेश लोक लोक सेवा आयोग में भी बहुत सारी भ्रष्टाचार की सूचनाएं आती रहीं और सीबीआई जांच भी पूरी तरीके से ठप रही। फिलहाल प्राथमिक शिक्षक भर्ती के जो छात्र हैं वो आज का हैशटैग याद रखें सत्तानवे हजार, ये देखिए लिखा हुआ है 97 K P R T underscore in underscore U P underscore manifesto. ये आज विद्यार्थियों को ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करना है ताकि जितने भी पक्ष हैं, जितने भी विपक्ष हैं, जितनी भी पार्टियां हैं, वो प्राथमिक शिक्षक भर्ती के मुद्दे के बारे में स्पष्ट अपनी राय दें, मैनिफेस्टो में रखें और जैसे ही सरकार किसी की भी बने वैसे ही जल्दी से जल्दी नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो। और आज है युवा दिवस, और युवा दिवस में एक और हैशटैग है यहाँ पर लिखा हुआ है Youth for right to employment, रोजगार की गारंटी वाला ये youth for right to employment, ये आज का हैशटैग एक और है। तो ये दोनों हैशटैग आज छात्रों को चलाना है। विद्यार्थियों का कहना है कि योगी सरकार दावे चाहे जो करे, लेकिन इन वादों पर रत्ती भर भी अमल नहीं हुआ। प्रदेश में बेकारी की हालत बद से बदतर होते होते गए हैं और प्रदेश में पाँच लाख रिक्त पदों को जल्द से जल्द भरा जाए। ये बात तो सही है, उत्तर प्रदेश में बहुत सारे विभाग हैं जहां पर बहुत सारे जो पद हैं वो खाली हैं। एक बात और बता दूं कि आप लोग वीडियो को पूरा देखा करें, वीडियो को इसकी बिल्कुल भी मत किया करें, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट का ये वीडियो होगा। अगली सूचना है यूपीटीईटी की, लिखा टीईटी प्रवेश पत्र आज जारी नहीं होंगे। तेईस जनवरी को प्रस्तावित यूपीटीईटी का प्रवेश पत्र बुधवार को जारी नहीं हो सकेगा। परीक्षा नियामक प्राधिकारी के सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी के अनुसार अभ्यर्थियों को निःशुल्क परिवहन की सुविधा दिए जाने संबंधी शासनादेश मिलने के बाद प्रवेश पत्र जारी होंगे। इसमें एक या दो दिन का समय अभी और लग सकता है। लिखा हुआ है कि एडमिट कार्ड में ही जारी होगा फ्री यात्रा का विवरण। जहां तक विद्यार्थियों का परीक्षा केंद्र है वहां तक विद्यार्थी निःशुल्क यात्रा करेंगे सरकारी बसों में। लिखा प्रश्न पत्र लीक होने के कारण रद्द हुई 28 नवंबर की यूपीटीईटी को नए सिरे से कराने की तैयारियां तेजी से चल रही हैं। परीक्षा रद्द होने पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घोषणा की थी कि यह परीक्षा नई तिथि में कराए जाने पर परीक्षार्थियों को बस यात्रा की फ्री सुविधा दी जाएगी। अब फ्री यात्रा की सुविधा दिए जाने को प्रवेश पत्र पर अंकित की जाने की तैयारी है। इस काम में एक या दो दिन का समय लग सकता है। इस कारण तेईस जनवरी को होने वाली इस परीक्षा के लिए पूर्व में घोषित कार्यक्रम के मुताबिक 12 जनवरी को प्रवेश पत्र जारी नहीं हो सकेंगे। इस परीक्षा के लिए उच्च प्राथमिक यहाँ पर पूरा विवरण लिखा हुआ है। तो फिलहाल विद्यार्थियों को अभी एक और एक दो दिन का इंतजार करना होगा, चूंकि अभी तक यहाँ लिखा हुआ है कि शासनादेश जारी नहीं हुआ है। शासनादेश जारी होते ही विद्यार्थियों के जो एडमिट कार्ड हैं वो जारी कर दिए जाएंगे। और अगली जो सूचना है वो है अड़सठ सौ शिक्षक भर्ती की। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में विद्यार्थियों का आरोप था कि ओबीसी और एससी को जो आरक्षण है वो ठीक तरीके से नहीं दिया गया है। और उसके बाद में इन विद्यार्थियों ने लगभग सात महीने तक आंदोलन किया। सरकार को एहसास हुआ, सरकार ने माना इस बात को, सरकार ने अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की सूची जारी कर दी। लेकिन इन विद्यार्थियों का कहना है कि इसमें विद्यार्थियों की संख्या ज़्यादा होना चाहिए, इसलिए अब इन विद्यार्थियों ने कोर्ट की शरण ली है। इसके लिए याचिका दाखिल कर दी गई है। याचिका में यह भी कहा गया है कि सूची में आगे की कार्रवाई तब तक न बढ़ाई जाए जब तक पूरे अभ्यर्थियों की सूची जारी न हो। और यहाँ पर लिखा है परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के अभ्यर्थियों ने आरक्षित वर्ग की गलत तरीके से अड़सठ सौ पदों पर भर्ती प्रक्रिया रोकने की मांग को लेकर के सोमवार को कोर्ट में याचिका दाखिल कर दी है। अड़सठ सौ पदों के लिए जारी चौथी सूची से असंतुष्ट ओबीसी और एससी अभ्यर्थियों का कहना है कि उनहत्तर हजार भर्ती में आरक्षित वर्ग की उन्नीस हजार से अधिक सीटों पर घोटाला हुआ है, लेकिन सरकार मात्र अड़सठ सौ पदों पर घोटाला स्वीकार कर रही है।
याचिका दाखिल करने वाले मुनीष मौर्य का कहना है कि पूर्व बेसिक शिक्षा महानिदेशक विजय किरण आनंद तथा वर्तमान में बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव प्रताप सिंह बघेल ने कहा था कि इस भर्ती में एक भी सीट पर घोटाला नहीं हुआ, जबकि सरकार ने घोटाला स्वीकार करके सूची जारी कर दी है। अगली सूचना यूपी में कोरोना संक्रमण को लेकर के है, ओमिक्रॉन संक्रमण को लेकर के है। लिखा है यूपी में नब्बे फीसदी मिलने लगे ओमिक्रॉन के मरीज, 270 सैंपल में दो मरीजों में मिला यह वेरिएंट। लखनऊ में सर्वाधिक 114 मरीज मिले हैं। प्रदेश में कोरोना संक्रमण में तेजी के साथ में ओमिक्रॉन वेरिएंट के मरीजों की संख्या में भी इजाफा हुआ है। यूपी में जीनोम सीक्वेंसिंग में मिलने वाले मरीजों में 90 फीसदी ओमिक्रॉन के हैं। डेल्टा व अन्य वेरिएंट पीछे हो गए हैं। 20 दिसंबर तक ओमिक्रॉन के चौदह दशमलव चार चार फीसदी मरीज मिल रहे थे। 20 दिसंबर तक 215 सैंपल के जीनोम सीक्वेंसिंग की गई थी। इनमें ओमिक्रॉन के 31 और डेल्टा वेरिएंट के 133 मरीज मिले थे। कुल मिलाकर के कोरोना संक्रमण लगातार बढ़ता चला जा रहा है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये संख्या पहले 6000 बढ़ी थी 24 घंटे में, फिर 7000 बढ़ी है और अब यहाँ पर लिखा है ग्यारह हजार नवासी मरीज मिले यूपी में। प्रयागराज में 273 नए केस केवल प्रयागराज की यहाँ पर बात हो रही है। और लिखा है देश में दो सप्ताह में संक्रमण 28 गुना तक बढ़ चुका है। लगातार पांचवें दिन कोरोना के एक लाख से ज्यादा संक्रमित मरीज मिले हैं। मंगलवार को एक लाख अड़सठ हजार तिरसठ संक्रमित मिले हैं। राहत की बात यह है कि एक दिन में नए मामले बारह हजार कम मिले हैं। अगली और अंतिम सूचना है, साक्षात्कार से वंचित हो जाएंगे प्रधानाचार्य भर्ती के कई आवेदक। बात हो रही है माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की भर्ती भर्ती की। लिखा उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षक संघ एकजुट के पदाधिकारियों की बैठक मंगलवार को संरक्षक डॉक्टर हरिप्रकाश यादव के आवास पर हुई। वक्ताओं ने माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में प्रधानाचार्य भर्ती 2013 के चयन के लिए जारी प्रक्रिया पर चिंता व्यक्त की और कहा कि अभी हजारों अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने 2013 में आवेदन किया था, किंतु वेबसाइट पर उनका विवरण उपलब्ध नहीं है। अगर ऐसे चलता रहा तो हजारों अभ्यर्थी साक्षात्कार से वंचित हो जाएंगे। डॉक्टर हरिप्रकाश यादव ने कहा है कि चयन बोर्ड सभी अभ्यर्थियों का ऑनलाइन डाटा अपडेट करे और साक्षात्कार की तिथियां अविलंब घोषित करे, अन्यथा चयन बोर्ड पर बड़ा आंदोलन करने को बाध्य होंगे। प्रदेश बहुत सारे यहाँ पर लोगों के नाम भी लिखे हुए हैं। इतनी पुरानी भर्तियां हैं 2011 और 2013 जो अब तक कंप्लीट नहीं हो पाई है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी एज निकल चुकी है और उसके बाद में इनका परिणाम आएगा। वहीं पर एलटी के विज्ञापन और TGT के लिए विद्यार्थी पूछ रहे थे, लगातार मैं इसके बारे में वीडियो भी बना रहा हूं, लगातार आपको अपडेट भी दे रहा हूं। TGT और pgt के बारे में जानकारी यही है कि चयन बोर्ड का तो ये कहना है कि हम जैसे ही समायोजन हो जाएगा उसके बाद में विज्ञापन जारी कर देंगे, लेकिन विज्ञापन जारी नहीं हो पाएगा दो महीने तक। जब नई सरकार का गठन हो जाएगा उसके बाद में ही TGT और pgt की नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी हो सकता है, हो जाएगा हो जाएगा। चूंकि चयन बोर्ड का एक काम है कि एक भर्ती कंप्लीट हो जाती है उसके बाद में दूसरी भर्ती शुरू होती है, इसीलिए पहली वाली भर्ती को जल्दी कंप्लीट अभी तक नहीं किया जाता रहा है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट की वजह से ये भर्ती कंप्लीट हो चुकी है और अब नई भर्ती पर काम शुरू होगा, इसलिए आप लोग इन दो तीन महीनों में लगातार पढ़ाई करते रहें। चूंकि सब्जेक्ट का पेपर होता है, काफ़ी कठिन होता है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है, इस बार पदों की संख्या काफ़ी कम है, इसलिए आप लोग लगातार चयन बोर्ड की जो भर्ती है TGT और pgt इसकी तैयारी करते रहें। विज्ञापन जरूर आएगा, चाहे वो अप्रैल या मई के महीने में आए। और इसी तरीके से एलटी शिक्षक भर्ती है, एलटी शिक्षक भर्ती में कहीं कोई समस्या नहीं है, बस थोड़ा सा शासनादेश वाली बात है और समकक्ष वाली बात है, थोड़ा सा संशोधन हो जाएगा समकक्ष को लेकर के एक या दो विषयों में। वैसे एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के जो विज्ञापन है वो जारी हो जाएगा, लेकिन इसमें अभी और भी पद जुड़ेंगे, पुरानी भर्ती के भी पद जुड़ना है, कुछ और भी पदों का अधियाचन अभी आना है। इस तरीके से लगभग एक से दो महीने बाद ही एलटी का विज्ञापन भी जारी होगा। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर ले। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।